नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ITI technical पर। मैं केएल गुप्ता। आज आपके सामने मैं 5 Band और 6 Band के रेजिस्टेंस का जो कलर कोड का वीडियो लेकर आए हैं। और एक चीज़ और बता दें, जो 4 Band के जो रेजिस्टेंस जो जनरल इस्तेमाल होते हैं हमारे इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो उसका वीडियो मैं पहले डाल चुका हूँ, एक बहुत पहले का डाला हुआ है, लेकिन बहुत ही सॉलिड है और लगभग 2 लाख से ज़्यादा लोग उसको देख चुके हैं। और अभी कंटिन्यू मतलब डेली 2000-3000 लोग उसको देखते हैं, ऐसा समझ लीजिए। और इतना ही हेल्पफुल वीडियो है, वो ऐसा वीडियो आप पूरे यूट्यूब पे नहीं पाएंगे। और दूसरी बात, एक अभी स्टार्टिंग में ही आपको बता देना चाहते हैं, जो हिंदी मीडियम वाले हों वही रुकें, वही इस वीडियो को पूरा देखें। और उस वीडियो का हम लिंक इसमें देंगे, वो भी हिंदी हिंदी मीडियम वाले ही देखें, क्योंकि मैं स्पेशल हिंदी मीडियम वालों के लिए बनाया हूँ, क्योंकि भैया मैं खुद हिंदी मीडियम से था और इंग्लिश मीडियम पल्ले नहीं पड़ता था। अगर कोई बताता था बीबी रॉय ग्रेट ब्रिटेन समझ में नहीं आता, थोड़ी देर के लिए अगर रट लो बाद में भूल जाता था। तो हमारे गुरुदेव ने हमको एक फार्मूला दिया था, वो फार्मूला हम आपको दे रहे हैं, देसी फार्मूला, एकदम बेसिक फार्मूला कि आप मतलब अगले जन्म तक नहीं भूलेंगे, ऐसा फार्मूला है। तो देखिए, बताना तो हमको 5 और 6 का, लेकिन बेसिक थोड़ा सा आपको बताना पड़ेगा, क्योंकि जो जो लोग उसको उस वीडियो को विजिट नहीं कर पाएंगे, इसको देखने और जो जो थोड़ा समझदार व्यक्ति होंगे वो तुरंत समझ जाएंगे, इसी दे देंगे, थोड़ा थोड़ा करके दे देंगे, वो समझ में आ जाएगा। लेकिन जिनको बहुत विस्तार से देखना है तो उस वीडियो का लिंक डाल देंगे इसमें, उसको आप देखिएगा, उसमें पूरा विस्तार से 4 Band का सारे नियम कानून मतलब उसमें प्रैक्टिकली बता बता के, इसमें भी हम प्रैक्टिकली बताएंगे। Five band, five band, six band के हम रखे हुए हैं रेजिस्टेंस, आपको मेजर करके और कैलकुलेट करके जो है प्रैक्टिकली आपको दोनों दिखाएंगे। तो बने रहिएगा और लास्ट तक वीडियो देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, बहुत मेहनत से बना रहे हैं। और हिंदी मीडियम वाले ही रुके, सबसे बड़ी बात है, इंग्लिश मीडियम वाले नहीं रुके, क्योंकि ये एक चीज़ है, इंग्लिश मीडियम वालों का बहुत लोचा होता है, हिंदी मीडियम वाले बहुत आसानी से रास्ता ढूंढते हैं और आसान वीडियो में बनाऊंगा। तो बने रहिएगा, आपको पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों आपको एक ककहरा याद रखना है इसमें। दोस्तों आपको एक ककहरा हम लोग याद देसी भाषा में बोलते हैं, एक ककहरा याद रखना है, कविता की तरह याद रखना, का भुलाना पिहनी बैसस, बस इतना है, का भुलाना पिहनी बैसस। इसको हम लोग मजाक मजाक में याद करते थे, स्टार्ट में थोड़ा सा कठिन भी लगता था, बाद में बहुत ईजी हो गया क्योंकि हिंदी है। का भुलाना पिहनी बैसे, तो का से काला हो गया, भू से भूरा हो गया, ला से लाल हो गया है, ना से नारंगी हो गया, पी से पीला हो गया है, नी से नीला हो गया है, बै से बैगनी हो गया है, इस आधा सौ से स्लेटी हो गया है और पूरा सौ से सफ़ेद हो गया है, आपके सामने दिख रहा है। तो सबसे पहले तो का भुलाना पिहनी बैसस ये आपको याद रखना है कि होता क्या है, मैंने का से क्या होगा, भू से क्या होगा, ला से क्या होगा, ना से क्या होगा। तो ये एक भाषा एक लाइन में आप याद कर सकते हैं क्योंकि ये दैनिक जीवन में बोलचाल करने वाले कलर हैं दैनिक जीवन में हमारे। तो आपको यह ये याद रखना बहुत इम्पोर्टेंट है, ये बेस है। और दूसरा आपको मिलेगा किसका मान कितना है, अब इसको हम दिखा रहे हैं, बने रहिए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि प्रत्येक का मान हम लिखे हैं, काला का जीरो है, भूरा का एक है, लाल का दो है, नारंगी का तीन है, पीला का चार है, हरा का पाँच है, नीला का छः है, बैगनी का सात है, स्लेटी का आठ है, सफ़ेद का नौ है। देखिए एकदम क्रम वाइज है, बहुत ईजी इसको याद करना। और इसमें तो कुछ टॉलरेंस और टेम्परेचर होता है, उसमें जान लीजिए। गोल्डन का पाँच परसेंट होता है, सिल्वर का दस परसेंट होता है, अगर नन है, कोई कलर नहीं है चौथे स्थान पे तो 20 परसेंट होगा, यानी चौथे स्थान पे कोई कलर नहीं है तो 20 परसेंट होगा। तो ये आपको एक लाइन इसको भी याद रखना पड़ेगा। सबसे ये दोनों सबसे महत्व मतलब मूल मंत्र है, ये आप याद कर लें तो फार्मूला धीरे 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 दो चार बार में आप सीख जाएंगे। एक बात और है, कोई भी रेजिस्टेंस आप आँख के सामने ऐसे लाते ही तुरंत बता देंगे इतने वैल्यू का है, कुछ कहना ही नहीं पड़ेगा, बहुत ईजी रहेगा। तो आगे आपको बताते हैं आपको कैसे, इसमें चार पांच फार्मूले हैं, आप इस पहले फार्मूले को समझ लीजिए, उसके बाद हम नेक्स्ट सिक्स बैंड और फाइव बैंड का बताएंगे, बने रहिए। तो दोस्तों देखिए एक रेजिस्टेंस की तरह दिखने वाला एक हम आकृति बना दिए हैं, एकदम देसी भाषा में, बिल्कुल भाई कोई दिक्कत नहीं है। और हम लोग देखते हैं जो देसी भाषा में जो रेजिस्टेंस दिखता है तरीके से, किस तरह इसी तरह से रेजिस्टेंस दिखता है, हम इसीलिए इसी तरीके से बना दिए हैं। देखिए एक चीज़ और है, देखिए पहले स्थान पे सिल्वर गोल्डन काला कभी नहीं आता, एक बार जान लीजिए। पहले स्थान पे ये भी एक नियम है, पहले स्थान पे सिल्वर गोल्डन काला, फिर से सुन लीजिए, सिल्वर गोल्डन काला कभी नहीं आता है पहले स्थान पे, उसके बाद जो भी जगह पे आए। और देखिए यहाँ पे अगर हम ऊपर से शुरू करेंगे तो नीचे गोल्डन सिल्वर या नन सबसे लास्ट में होता है। ये चौथा, पहला और दूसरा दो, ये दो जो डिजिट होते हैं इसको हम रखते हैं और तीसरे डिजिट के बराबर, तीसरा मल्टीप्लाई डिजिट है, तीसरे के बराबर हम जो है जीरो यानी गुणक बढ़ाते हैं। तो ये जो पावर लगाने, घात लगाने वाला सिस्टम नहीं, ये बहुत सरल सिस्टम है। देखिए इसमें एक रेजिस्टेंस का मान हम रखे हुए हैं कि पहला कलर भूरा है, दूसरा कलर लाल है, तीसरा कलर भूरा है और चौथा जो हमारा कलर है, जो टॉलरेंस कलर होता है इसका, वो गोल्डन है। तो पहले के मान को हम रख लिए, पहले का भूरा एक हो गया, दूसरे का जो है लाल दो हो गया, तीसरे का भूरा, भूरा का मान कितना होता है, एक ही होता है, तो एक जीरो, मतलब तीसरे स्थान पे जो भी कलर आता है उस कलर के बराबर आपको जीरो बढ़ा देना है, बिल्कुल सरल। और एक चीज़ और है, इसमें जीरो बढ़ा देने के बाद अगर वैल्यू एक हज़ार से कम आता है तो आपको वैसे ही पुट कर देना है, उसमें कुछ बदलाव नहीं करना है, क्योंकि एक हज़ार है तो मतलब वो ग्राम में है, किलोग्राम में हम नहीं लिखेंगे, सीधी सीधी बात है। तो आप अगर नौ सौ निन्यानवे तक आता है तो वैसे लिख देते हैं। तो इसका मान एक सौ बीस ओम, देखिए एम ओम थोड़ा नीचे लिख दिए हैं, आगे आपको सुधार मिलेगा, प्लस माइनस पाँच परसेंट हो गया। तो ये इस रेजिस्टेंस का मान हो गया। अब इसी इस वैल्यू को एक और रेजिस्टेंस आपको दिखा रहे हैं तो पूरी तरह आपको समझ में आ जाए। दोस्तों अगला रेजिस्टेंस हमारा आपको आपके सामने दिख रहा होगा, तो उसमें भी देखिए ये चार बैंड में एक नियम आप जान लीजिए कि तीसरा कलर जो है मल्टीप्लायर कलर होता है, चौथा टॉलरेंस होता है चार बैंड में। देखिए पहला कलर होगा ना लाल, दूसरा भूरा, तीसरा पीला आ गया और चौथा आपका गोल्डन है। तो लाल कितना, लाल का मान दो आता है यहाँ पे, भूरा का मान एक आता है यहाँ पे, तीसरा कलर पीला आ गया, तो पीला का जो आपका मान होगा वो चार होगा, तो चार जीरो आप बढ़ा देंगे। अब देखिए अब इसका वैल्यू देखेंगे, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, ये बहुत बड़ा अंक हो गया, मतलब एक हज़ार एक हज़ार से ऊपर हो गया, एक हज़ार से ऊपर है, तो इसको एक हज़ार से हम जो क्या करेंगे भाग दे देंगे। हम ये, इसमें आप, हाँ ये पहले नियम में आता है। देखिए नियम हम अपने मर्जी से बता रहे हैं, पहला है दूसरा है तीसरा, ऐसा कोई बना नहीं है कि पहला दूसरा, में आप किसी को किसी जगह पे ले सकते हैं, वो आपके ऊपर है, हम समझाने के लिए बता दिए। तो अब जो है इस नियम के अंतर्गत कि आपका लाल के जगह पर दो, भूरा की जगह पे एक, पीला की जगह चार जीरो बढ़ा दी, एक एक हज़ार से भाग देंगे तो तीन जीरो से तीन जीरो आपका सीधे कट गया, एक का कोई मतलब नहीं, तो 210 बचा। अब ये इसकी वैल्यू किलो में बदल गई, तो 210 किलो ओम अब प्लस माइनस पाँच परसेंट हो गया। एक नियम में तो ये आ गया। अब नेक्स्ट नियम क्या है इसको ध्यान से देखिएगा। तो दोस्तों देखिए अगला आ गया दूसरे नियम में आपको क्या करना है, पहला भूरा है, दूसरा लाल है, तीसरा काला है, चौथा गोल्डन है। देखिए अगर मल्टीप्लायर के जगह पे अगर काला आ गया तो उसका कोई वैल्यू नहीं रखे, क्योंकि इसका मान जीरो है तो इसको वो नहीं रखते हैं, सीधी बात है। भूरा के एक हो गया, लाल का दो हो गया, तीसरे स्थान पर काला है, कोई मान नहीं रखेंगे, तो ये सीधे बारह ओम का हो गया, गोल्डन पाँच मान हो गया, इसका प्लस माइनस प्लस माइनस पाँच परसेंट, इसका वैल्यू फाइंड हो गया एकदम। एकदम प्रैक्टिकली आप लोग करके देख ले देख सकते हैं, एकदम वही निकलेगा एकदम। और अगला बता रहे हैं आप दोस्तों तीसरे नियम में आप आ गए, मेरा बनाया हुआ तीसरा नियम, कोई दिक्कत नहीं है, क्रम वाइज आप चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से। पहला कलर लाल है, दूसरा कलर हरा है, तीसरा कलर गोल्डन है, चौथा कलर भी गोल्डन है, गोल्डन गोल्डन डबल लड़ गया, एक्सीडेंट हो गया भैया, आप क्या करेंगे। इसका भी बहुत आसान है। अगर तीसरे कलर पे यानी मल्टीप्लाई कलर पे गोल्डन आता है तो आपको दस से भाग देना है, एकदम कान खोल के सुन लीजिए, दस से भाग देना है, अच्छे अच्छे फंस जाते हैं इसमें। अगर तीसरे कलर पे गोल्डन आएगा दस से भाग देना। अब देखिए लाल का दो हो गया, हरा का पाँच हो गया, तो ये पच्चीस हो गया, उसके बाद गोल्डन आ गया तो दस से भाग दिए आप। अगर इसको काटेंगे दो दशमलव पाँच ओम, ओम में ही आएगा, किलो में नहीं आएगा, दो दशमलव पाँच ओम प्लस माइनस पाँच परसेंट। ये एक फाइंड हो गया, कोई दिक्कत नहीं, कोई टेंशन नहीं, बने रहिएगा। तो दोस्तों लीजिए अगला आ गया आपका चौथा नियम आ गया। पहला स्थान पर हरा है, दूसरे स्थान पर पीला है, तीसरा स्थान पर सिल्वर है, चौथे स्थान पर गोल्डन है। अब बताइए सिल्वर आ गया, मल्टीप्लायर की जगह सिल्वर आ गया, तो ये भी बहुत आसान है। सिल्वर को सौ से भाग देना है। हम कैसे याद किया था, सौ से सिल्वर, सौ से सौ, दूसरा बच रहा है गोल्डन, दस वो है ही, तो सिल्वर याद कीजिए, गोल्डन अपने आप बचेगा, वो याद हो जाएगा। तो हरा का मान पाँच है, पीला का मान चार है, उसको सौ से भाग देंगे जीरो दशमलव पाँच चार ओम। इसमें मैं ओम लिखना भूल गया और मैं इसका ओम बना दे रहा हूँ, ओम प्लस माइनस पाँच परसेंट। ये कंप्लीट हो गया, बने रहिए। तो दोस्तों अगला नियम, छठा नियम, ये आखिरी नियम है, समझिए ख़त्म है। देखिए मजबूरी बस मैं बता रहा हूँ, बाई गॉड हमारा ये विचार नहीं था इसको बताने का, लेकिन अगर कोई नया आदमी देखेगा, नया कोई व्यूअर हमारा देखेगा तो फिर अगर वो उतना ही बताएंगे तो कहेगा भाई बहुत बकवास video है, इसलिए पूरा बताना हमारा मजबूरी है। देखिए छठा नियम में पहला भूरा है, दूसरा हरा है, तीसरा नीला है, चौथा गोल्डन है। अब देखिए भूरा हरा नीला गोल्डन, तो भूरा का मान एक हो गया, हरा का मान पाँच हो गया, नीला का मान छः होता है, तो छः के जगह पे आप छः जीरो बढ़ा दिए। अब सबसे एक ज़रूरी है मेगा में, ये देखिए हरा, हरा से ही मैं आपका मेगा में घुसना शुरू हो जाता है। अगर हरा कलर आ गया, आप वैसे भी देख के बता देंगे, अगर तीसरे स्थान पे हरा है तो मेगा है, मान है, मेगा में घुस गया। तो अब इसको दस लाख से आपको भाग देना पड़ेगा, एक हज़ार से नहीं दस लाख से भाग देना पड़ेगा। और जब दस लाख से भाग देंगे तो दस लाख से दस पे पावर छः होता है, तो दस छः जीरो से ये छः जीरो कट जाएगा, और जो बच रहा है पंद्रह मेगा ओम प्लस माइनस पाँच परसेंट। तो ये तो हमारा ख़त्म हो गया जो पुराना चैप्टर था। अब आपको हम बता रहे हैं फाइव डिजिट का और सिक्स डिजिट का, तो बने रहिए। तो दोस्तों मेरे हाथ में एक रजिस्टर है, इसका वैल्यू है भूरा काला काला लाल गोल्डन। अब इसको हम मेजर करके दिखा रहे हैं, बने रहिएगा। और इसको प्रैक्टिकली, ये दो डिजिट वालों को हम प्रैक्टिकली कराएंगे। ये देखिए बीस के, के रेंज में हम लगाए हैं, आपको यहाँ दिखेगा नौ दशमलव, दिख नहीं रहा क्या भाई, हाँ यहाँ से थोड़ा सा प्रकाश कम पड़ेगा। देखिए यहाँ पे लगा रहे हैं नौ दशमलव सात, मतलब दस के है, ये दस के का है। अभी दस के को फाइंड करने के लिए आपको क्या करना है, ये एकदम सेम फार्मूला वही है, थोड़ा सा अंतर इसमें यह है कि इसमें चौथा कलर मल्टीप्लाई होता है।
इसमें चौथा कलर मल्टीप्लाई होता है। भूरा का वैल्यू हो गया एक, काला का जीरो हो गया, फिर अगले काला का जीरो हो गया, फिर लाल लाल जो है चौथे कलर पे है तो इसका मल्टीप्लाई आ जाएगा। चौथे में लाल का मान दो होता है तो दो जीरो बढ़ाएंगे, एक दो। अब इसका जो वैल्यू है इसके हिसाब से आप एक हज़ार से अधिक है तो आप एक हज़ार से इसको भाग दे देंगे। तीन जीरो से तीन जीरो हमारा कट जाएगा, बराबर दस बचा, दस किलो ओम प्लस माइनस पाँच परसेंट इसकी वैल्यू निकल गई। देखिए बहुत ईजी है तरीके से। अब दूसरे का और निकाल के बताते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं अगला कलर रेजिस्टेंस है, इसमें पीला, नीला, काला, लाल, आपको स्पष्ट दिख रहा होगा, पीला, नीला, काला, लाल, और ये जो है पांचवा कलर है गोल्डन है। आइए इसको हल करते हैं। वो कलर हम लिख लिए हैं, पीला, नीला, काला, लाल। आइए इसको हल करते हैं। पीला का मान हमारा चार होता है, नीला का मान हमारा छः होता है, काला का मान हमारा जीरो होता है, और लाल मल्टीप्लाई कलर है, ध्यान दीजिएगा मल्टीप्लायर है, तो लाल का मान दो, तो दो जीरो बढ़ाएंगे, इसमें दो जीरो बढ़ा देंगे। अब ये एक हज़ार से अधिक है ही, अब इसको आप एक हज़ार से भाग दे देंगे, तीन जीरो से यह तीन जीरो कट गया, बराबर छियालीस किलो ओम प्लस माइनस पाँच परसेंट। अब इसको हम मेजर करके भी आपको दिखा रहे हैं। आपके पास ये रेजिस्टेंस है आपका, हाँ हम यहाँ पर रख दे रहे हैं नीचे क्योंकि अधिक वैल्यू का है, वैसे हाथ लगाएंगे तो वैल्यू में डिफरेंस आएगा। छियालीस किलो ओम दिख रहा होगा। अब अगला आपको बता रहे हैं। तो दोस्तों आपके सामने एक और हम रेजिस्टेंस लेकर आए हैं। अब इसमें ये 6 Band का है, समझिए भूरा का मान क्या होता है आपका, आपका एक होता है। भूरा का मान आप एक ले लिए, भूरा का मान एक हो गया, नीला का मान छः हो गया, काला का मान जीरो हो गया, बचा लाल। लाल तो आपका मल्टीप्लायर यहाँ पे भी रहेगा, तो लाल आपका जो है दो, तो दो जीरो आप बढ़ा दिए, दो जीरो आप बढ़ा दिए। अब इसका मान देखना है कितना हो गया, एक हज़ार से अधिक है, एक हज़ार से आप इसको भाग देंगे, तीन जीरो से तीन जीरो कट गया। अब इसको लिखेंगे किस तरह से, बराबर सोलह किलो ओम प्लस माइनस पाँच परसेंट, और टेम्परेचर लाल का मान कितना है दो परसेंट, टेम्परेचर इसका दो परसेंट है। तो दोस्तों आप सिक्स बैंड का एक सेम इसी तरह निकालेंगे, कोई परेशानी नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आ इसमें भी सिक्स बैंड में भी मेगा में अगर जा रहा है तो दस लाख से आपको अगर ये मान दस लाख या दस लाख से अधिक ये, ये मान अगर आ जाता है, दस लाख या दस लाख से अधिक आ जाता है तो आपको दस लाख से भाग दे के इसी मान को मेगा में लिख देना है। तो ये हमारा वीडियो था, आपको पसंद है हमें चैनल को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसका जो है दूसरा वाला वीडियो हम डाल देंगे, आप देख लीजिएगा। अगले वीडियो के लिए जय हिंद जय भारत।